हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। चलिए तो आज हम बात करेंगे कि pregnancy के नौवें महीने में आपको ऐसे कौन से कार्य करना जरूरी होंगे जिसके वजह से आपकी नॉर्मल डिलीवरी में मदद मिल सके। क्योंकि आजकल ज़्यादातर देखा जा रहा है कि 30% से ज़्यादा महिलाओं के सिजेरियन हो रहे हैं, ऑपरेशन से डिलीवरी हो रही है। उनमें से कुछ लोगों के तो मेडिकल प्रॉब्लम होते हैं, लेकिन कुछ लोग सिर्फ इस वजह से नॉर्मल डिलीवरी नहीं करा पाती हैं क्योंकि pregnancy ke samay, delivery के समय जो दर्द होता है उससे वो घबरा जाती हैं और दर्द सहन नहीं कर पाती हैं। तो हम आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स लेके आए हैं जो आपकी नॉर्मल डिलीवरी में मदद करेंगे। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें। pregnancy के दौरान महिला को अपने खान-पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि खान-पान पर विशेष ध्यान देंगे तो आपके शरीर में भरपूर एनर्जी होगी और खून की मात्रा भी सामान्य होगी। क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी के समय एनर्जी की, ताकत की बहुत ज़रूरत होती है। अगर आप में एनर्जी है तो आप उस समय ताकत लगा पाएंगे, नहीं तो अगर आप बीच में अगर थक जाते हैं तो आप नॉर्मल डिलीवरी नहीं करा पाएंगे। और अगर आपके शरीर में खून की कमी होगी तो भी आपकी नॉर्मल डिलीवरी संभव नहीं हो पाती है। और महिला को नौवें महीने में ज़्यादातर उकरू बैठने वाले कार्य करने चाहिए, क्योंकि उकरू बैठने वाले कार्य करने से जो नीचे की मसल्स होती हैं वो मजबूत होती हैं और मुलायम होती हैं। झाड़ू पोछा करना और बर्तन धुलना या कपड़े धुलना, जो भी आपके उकरू बैठने वाले कार्य हैं वो आप ज़्यादातर नौवें महीने में करिए। पहले के लोग ज़्यादातर बैठकर खाना बनाते थे। अब बैठकर खाना बनाने से आपको जैसे किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आप बार-बार उठेंगे फिर बैठेंगे, उठेंगे फिर बैठेंगे, तो इस तरीके से आपके जो नीचे की मसल्स होती है उसकी एक्सरसाइज भी होती रहती है और वह मसल्स मजबूत भी हो जाती है। और pregnancy में आपको हमेशा वॉक करते रहना है और लगभग नौवें महीने में आपको वॉक ज़्यादा करना है, चलते फिरते रहना। आपको लगभग सुबह एक घंटा, शाम को भी लगभग एक घंटा आप वॉक करिए, जिससे आपकी नीचे की मसल्स मजबूत होती हैं और मुलायम भी होती हैं, जो कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी में sahayak होती हैं। और आपको pregnancy ke samay पानी भरपूर मात्रा में पीना चाहिए, जिससे आपका जो शरीर है वो हाइड्रेटेड रहे। और जब भी आपको प्रसव पीड़ा शुरू हो जाती है उस समय आप घबराइए नहीं, उस समय भी आप अपने आप को एक्टिव रखिए, चलते फिरते रहिए। चलने फिरने से बेबी होता है, बच्चा होता है, वो नीचे की तरफ खिसकता है, जिससे आपके नॉर्मल डिलीवरी संभव हो पाती है। और जब आपको दर्द आता है उस समय आपको क्या करना है कि नीचे की तरफ जोर लगाना है, ताकत लगानी है, जिसके वजह से बच्चे का जो सर होता है वो नीचे की तरफ खिसकने लगता है, पेल्विक में फिक्स होने लगता है। और जैसे ही आपका दर्द चला जाता है आप उस समय आराम कर सकते हैं या आप चाहें तो वॉक भी कर सकते हैं। और आपको जैसे दोबारा फिर से दर्द आता है तो आपको फिर से वही करना है, जैसे कि जोर लगाना है। तो इस तरीके से आपकी नॉर्मल डिलीवरी संभव हो पाएगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।